Hello everyone, welcome back to my new video. तो जी आज की मेरी वीडियो है इस तरह के इन्वेल्प लिफाफे होते हैं जो देखिए पॉलीथीन जो फ्लिपकार्ट और अमेज़ोन वगैरह से हम ऑनलाइन चीज़ें परचेज़ करते हैं तो फ्रेंड्स वो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। तो चलिए जी करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो जी पहला आइडिया ये है, देखिए इस तरह काफ़ी सारे कपड़े या फिर कोई और लिफाफे वगैरह आप इस तरह फिलिंग कर सकते हैं। तो इस तरह अच्छे से ये भर दीजिए। तो फ्रेंड्स हमारे थ्री आइडिया हैं। तो पहला आइडिया यही है जी कि इस तरह ना हम क्या है अपने पिल्लो कवर या कोई कुशन कवर, गद्दियाँ भी कवर नहीं सॉरी गद्दियाँ बना सकते हैं। और देखिए इनमें काफ़ी सारे पॉलीथीन वगैरह भर देंगे तो बिल्कुल ऐसा लगेगा मार्केट में <coughs> मिलने वाला हमारा जैसे पिल्लो या कुशन कवर। तो फ्रेंड्स इनमें ना कॉटन ना कोई फाइबर भरने की देखिए ज़रूरत पड़ेगी और इस तरह फुली फुली सी गद्दी हमारी बहुत ही ज़्यादा सुंदर बन जाएगी। तो इस तरह जी हम घर के काम में ले सकते हैं। तो मैंने टोटल ऐसी <coughs> देखिए छः गद्दियों का सेट बनाया है कुशन कवर का। तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर किया जाए। तो ये हमारा फर्स्ट आइडिया है। तो जी इस तरह बस सुई धागे से इस तरह सील देंगे, कोई इसमें मशीन का काम नहीं है। तो हर लेडीज़ देखिए इसको इजीली बना सकती है। तो इनको फेंकने की बजाय इस तरह आप काम में लीजिए। तो दी देखिए कितनी बढ़िया, आप इसको और मोटा करना चाहते हैं तो और कपड़े डाल दीजिए। अब जी कुशन का कवर है ये देखिए जीपर वाला, और इसमें हम डाल देंगे। तो ये हमारी फ्री की बन गई ना देखिए जी गद्दी। तो फ्रेंड्स इस तरह हम कितनी सारी गद्दियाँ ही बना सकते हैं। तो इनमें आप कपड़ा फाइबर जो मर्जी भर लीजिए। तो इस तरह हमारे ये इन्वेल्प है जो लिफाफे हैं काम में आते हैं। तो इस तरह की दूसरा देखिए ये देखिए इसको भी आप इस तरह बनाना है तो आप इस तरह के काफ़ी हमारे ऑनलाइन ये आते हैं लिफाफे, तो आप काफ़ी सारे बना सकते हैं। तो देखिए जी इस तरह मेरे पास छः गद्दियों का सेट है और ये कवर में मैंने ये डाली हुई हैं। अगला जी हमारा दूसरा आइडिया है, एक ना छोटा सा पीस लिया है मैंने। देखिए कोई भी चद्दर, फटी हुई चद्दर का आपके पास पीस है तो इस तरह ले लीजिए। और अब ये जो हमारा लिफाफा है इसको हम खोल खोल लेंगे और जौन सी साइड आपने रखनी है वो आप देख लीजिए। तो मेरे ब्लैक वाली मेरे को ज़्यादा सही लग रही थी, तो इसको हम कपड़े के साथ अटैच करेंगे। तो पहले थोड़े सी कपड़े को हम देते हैं शेप।
तो जी ये थोड़ा सा कम पड़ेगा तो इसको हम मशीन से थोड़ा सा जोड़ के लंबा कर लेंगे, क्योंकि इनवेल्प है जो थोड़ा सा कम पड़ रहा था। तो जी कपड़े को इधर फोल्ड किया है और इधर थोड़ा सा नाप लेंगे, जो अपनी शर्ट का नाप होता है उसी तरह ही थोड़ा सा नाप लेंगे और शोल्डर की तरफ़ से थोड़ा सा निशान लगा लिया है। तो ये जी शोल्डर की तरफ़ से कट कर दिया और अब ऊपर से भी थोड़ा सा इसको बराबर कर लेते हैं। तो ये देखिए कितना प्यारा ये हमारा अब बनने जा रहा है फ्री में ही, देखिए। और अब इसको जी ये देखिए खोल लिया है, बिल्कुल शर्ट की तरह ये हमारा बन गया है। तो हाँ जी ये हमारे अब हम इसको ब्लैक को जो है ये लिफाफा इसको साथ अटैच करेंगे, इसको भी शेप दे देंगे, शोल्डर की तरफ़ से इसको भी हम काट देंगे। तो बिल्कुल बराबर ही ऐसा करना है। तो जो बेडशीट का कपड़ा है उसको फोल्ड कर लिया और इधर ये जो हमारा इन्वेल्प है इसको भी हम इस तरह रख कर देख लेते हैं। तो मैंने बताया आपको कम पड़ेगा तो हम दूसरे वाला थोड़ा सा दो इन्वेल्प है तो उसको जोड़ लेंगे। तो ये बस फ्रेंड्स इसको इसके बराबर है वो हम स्टिच करना है। तो आप ना मशीन से स्टिच कीजिए, अगर मशीन से नहीं होता तो आप इसको सिंपल सुई धागे से भी स्टिच कर सकते हैं। तो इधर आ गई हूँ जी मशीन के पास। अब थोड़ा सा ऊपर से इस तरह कपड़े को हमने काटा है तो एक कन्नी सी बना देते हैं। कपड़े को फोल्ड कर कर एक पतली सी कन्नी बना देंगे, क्योंकि ये हमारी हमारी चीज़ बनने जा रही है जी किचन में जो हर लेडीज़ के काम आने वाली। तो इधर से बस जी स्टिच कर दिया है, बाकी अब नीचे की तरफ़ से भी और साइड्स भी इसकी शोल्डर के तरफ़ से भी हम सारा इसको स्टिच कर देंगे और ताकि देखने में भी थोड़ा सा सुंदर लगे। और हम इसको फ्रेंड्स वही है ना सुई धागे से भी हम कर सकते हैं। अगर आपको मशीन से नहीं आता और अगर थोड़ा सा दिक्कत लगती है तो आप इसको सुई धागे से भी कर सकते हैं। तो जी ये देखिए ऊपर की साइड से हमारा हो चुका। अब शोल्डर की तरफ़ से भी बस थोड़ा थोड़ा दबाते हुए कर लेते हैं। सेम वैसे ही है फ्रेंड्स जैसे हम अपनी शर्ट, हमारी शर्ट होती है लेडीज़ की उसी तरीके से। तो ये देखिए जी कितना प्यारा है। अब थ्रेड वगैरह कोई निकलने का कोई डर नहीं है। अब ये बस इस तरह ही सारे को हम स्टिच कर देते हैं। स्टिच करने के बाद फिर मैं आपको देखिए आगे बताती हूँ। तो इस तरह फोल्ड कर कर बस पतली सी कन्नी सी हम बना लेंगे। तो बस जी ये हमारा हो जाएगा। उसके बाद ये देखिए अब हो गया है स्टिच, स्टिचिंग का इधर हमारा हो गया। अब इसको इसके ऊपर थोड़ा सा ये कम पड़ेगा और कोई बात नहीं।
अब हम बिल्कुल दोनों की शेप बराबर है, ये देखिए, अब एक दूसरे के ऊपर रख कर देख लिया है। थोड़े सा नीचे से अगर ये इन्वेल्प ज़्यादा है, क्योंकि जोड़ लगाया है ना, नीचे इन्वेल्प को जोड़ा है, तो इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा हम कट कर देंगे। तो ये एक्स्ट्रा है और थोड़ा सा यहाँ ऊपर की तरफ से, तो इसको बिल्कुल बराबर कर कर फिर हम इसको स्टिच करेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह है कि एक हमारा क्या हो जाएगा, नीचे ये लिफाफा ये हो जाएगा पॉलीथीन और ऊपर हमारा कपड़ा हो जाएगा। अब जी ये देखिए बढ़िया हो चुका बिल्कुल। और ये अब जो भी चीज़ बनेगी वो हमारी बनेगी अब वाटरप्रूफ, मतलब कोई पानी पूनी गिरेगा तो हमारे ये देखिए कपड़े ख़राब नहीं होंगे। अब इधर जी कोई भी आप लुप्पी, नाड़ा या डोरी इधर लगा लीजिए, ऊपर की साइड इस तरह अटैच कर देंगे सुई धागे से। ये देखिए नाप कर, और अब इधर शोल्डर की तरफ से दो लुप्पी इधर लगा देंगे। तो इनको भी बस सुई धागे से हम अटैच कर देंगे। तो इनको बस आ, कट कर लीजिए। और ये भी आप चाहो तो मशीन से स्टिच कर सकते हो, नहीं तो जैसे मैंने आ, लिया है कुछ भी आ, हमारा नाड़ा डोरी कुछ भी पड़ा हो तो वो आप इसके साथ सुई धागे से अटैच कर दीजिए। तो ये अभी बस जी स्टिच करने के बाद ये है इसका फाइनल लुक। तो ये इधर हो गया है जी, ये आगे आ गया है हमारे कॉटन का। तो हाँ जी ये बन गया है हमारे किचन में, जब हम अपने बर्तन वगैरह वॉश करते हैं तो ये हमारा अप्रैल बन गया है। तो अब ये देखिए अब हमारे कपड़े हैं बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, आगे पानी पूनी से ज़रूर गिला होगा, बट हमारे जो कपड़े हैं उन पे बिल्कुल नहीं लगेगा। तो हम इस तरह बर्तन जब वॉश करते हैं तो छींटे वगैरह पानी के गिरेंगे तो वो आगे की साइड होगी और हम इसको फिर सुखा सकते हैं। तो जी ये हमारा बन गया है एक वाटरप्रूफ, ठीक है जी। तो इस तरह हमारा ये लिफाफे हैं जो फ़्लिपकार्ट और अमेज़ोन के इस तरह काम आते हैं। थर्ड है जी हमारा इस तरह फ्रेंड्स, इसमें भी कुछ नहीं करना। ये मैंने रोटियों के लिए ऐसा बनाया है ऑर्गेनाइज़र, तो भी जैसे जो हमारी सेल्फ वगैरह है ख़राब नहीं होती, तो इस पे हम चकला रख कर रोटियां वेल सकते हैं। और इसको इसमें भी मैंने इन्वेल्प डाला है जी, उसी कपड़े का ही हमने देखिए बार बार यूज़ करा है, क्योंकि बेडशीट होती है काफ़ी बड़ी होती है। बस जब खाना बनाना हो तो इसको हमारा एक तरह का मैट बन गया है। तो जी I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और प्यारा सा कमेंट करना।